ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्।
सामाजिक सुरक्षा अथवा जिला सामाजिक सुरक्षा कोषांग के द्वारा संचालित योजना के बारे में एक परिचय के साथ मैं नीजू कुमार राम, बिहार सामाजिक सुरक्षा सेवा के अंतर्गत Sheohar तथा अतिरिक्त प्रभार सीतामढ़ी में सहायक निदेशक के पद पर लोक सेवक के रूप में कार्यरत हूँ। जिला सामाजिक सुरक्षा के अंतर्गत संचालित योजनाओं को आमजन की भाषा में चित्रित करने का एक सफल प्रयास कर रहा हूँ। अतः करबद्ध निवेदन है कि इस वीडियो से अंत तक जुड़े रहें ताकि समाज के अंतिम पायदान पर गुजर बसर कर रहे योग्य नागरिकों तक संदेश पहुंच सके। तो शुरू करते हैं। सामाजिक सुरक्षा योजनाओं के अंतर्गत लाभार्थियों की दो कोटि बनाई गई है। पहली कोटि में अनुसूचित जाति जनजाति के लाभुकों को रखा गया है तथा दूसरी कोटि में सामान्य अथवा उन सभी लाभुकों को रखा गया है जो अनुसूचित जाति जनजाति के कोटि में नहीं आते हैं। साथ ही सामाजिक सुरक्षा योजनाएं भारत सरकार के द्वारा तथा बिहार सरकार के द्वारा अलग-अलग योग्यता के साथ बनाई गई है, जो कि जिला के द्वारा जिला पदाधिकारी की अध्यक्षता में संचालित की जाती है। पुनः सामाजिक सुरक्षा योजनाओं में पेंशन योजना, पारिवारिक लाभ योजना तथा अन्य तरह की योजनाएं संचालित है। सबसे पहले छह प्रकार की पेंशन योजनाओं को जानते समझते हैं। वैसे पेंशन किसी राज्य की अर्थव्यवस्था में असंगठित श्रमिकों को दिया जाता है, चाहे वो श्रमिक किसी भी कार्य में लगे हो। सरकारी संगठन में अस्थाई ऑब्लिक अस्थाई नौकरी को छोड़कर। पेंशन कुल छह प्रकार की है, जिनमें तीन भारत सरकार के द्वारा दिया जाता है। वे इस प्रकार हैं। पहला, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना। दूसरा, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना तथा तीसरा, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय निःशक्तता पेंशन तथा बिहार सरकार के द्वारा दिए जाने वाले पेंशन का नाम इस प्रकार है। पहला, मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना। दूसरा, लक्ष्मीबाई सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना तथा बिहार निःशक्तता पेंशन योजना। भारत सरकार की पेंशन योजना तथा बिहार सरकार की पेंशन योजना को गौर किया जाए तो हम पाते हैं कि इनमें जो प्रमुख अंतर है वे सिर्फ आर्थिक जीवन शैली को आधार बनाया गया है। पारिवारिक सूची में जो परिवार गरीबी रेखा से नीचे जीवन गुजर बसर करते हैं, उन्हीं को योग्यता के आधार पर भारत सरकार की तीनों पेंशन योजना का लाभ दिया जाता है, जबकि बिहार सरकार का पैमाना अलग है। राष्ट्रीय पेंशन योजनाओं को ध्यान से देखा जाए तो पाते हैं कि पारिवारिक सूची के आधार पर 80 प्रतिशत अनुसूचित जाति जनजाति वर्गों को पेंशन का लाभ मिल जाना चाहिए, जबकि अभी तक लक्ष्य को शत प्रतिशत पूरा नहीं किया जा पाया है। वजह सिर्फ और सिर्फ जानकारी का अभिन्न स्रोत जो इन पर प्रकाश नहीं डालते हैं।
अध्ययन के लिए Sheohar जिला को अगर सैंपल पे हम लेते हैं, क्योंकि इस ज़िला में सिर्फ पाँच प्रखंड हैं, तो मुझे लगता है कि बड़ी सुंदर चित्र बनेगी स्टडी के लिए। चलिए लेते हैं हम Sheohar जिला के सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजनाओं का क्रियान्वयन को सैंपल में और आगे देखते हैं। ई लाभार्थी पोर्टल के आधार पे Sheohar जिला के पांच प्रखंड का आकलन करते हैं कि 31 मार्च 2023 तक प्रखंडवार कितने लाभार्थी पेंशन प्राप्त कर रहे हैं। एक नज़र में प्रथम प्रखंड पुरनहिया में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धा अवस्था पेंशन योजना के कुल पेंशनधारियों की संख्या 31 मार्च 2023 तक पाँच हजार पाँच सौ उनचास है। ख इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना के इसी प्रखंड में कुल पेंशनधारियों की संख्या तीन सौ बिरानवे है। ग इंदिरा गांधी राष्ट्रीय निशक्तता पेंशन योजना के कुल उनसठ लाभुक पेंशन ले रहे हैं पुरनहिया प्रखंड में। अब दूसरा जो प्रखंड है पिपराही प्रखंड में क इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन धारियों की संख्या छः हजार एक सौ अठारह है। ख इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन धारियों की संख्या इसी प्रखंड में पाँच सौ चौदह है तथा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय निशक्तता पेंशन योजना में कुल अस्सी लाभुक हैं। इसी प्रकार दर्शाए गए चार्ट के अनुसार अन्य प्रखंडों में पेंशन प्राप्त करने वाले व्यक्तियों की संख्या है। इससे स्पष्ट हो रहा है कि संबंधित प्रखंडों में असंगठित श्रमिकों की संख्या बिल्कुल ठीक ठाक है, अर्थात हम लोग नगरीय व्यवस्था की ओर अग्रसर हो रहे हैं और हमारा सैंपल जिला काफी प्रगति कर रहा है। मान लेते हैं कि कोई परिवार सुदूर गांव अथवा क्षेत्रों में निवास कर रहा है और संचार की सेवाओं का उपभोक्ता भी नहीं है। उस स्थिति में परिवार के सदस्यों को पेंशन की सेवा कैसे उपलब्ध कराया जा सकता है? इसी बिंदु पर हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। फिर से मान लेते हैं कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना के लिए योग्यता अथवा इस पेंशन को कैसे प्राप्त किया जा सकता है, तो बिंदुवार जवाब इस प्रकार है। पहला पॉइंट, व्यक्ति अर्थात पुरुष अथवा महिला की उम्र 60 बरस अथवा उससे अधिक होनी चाहिए। बिंदु नंबर दो, भारतीय नागरिक हो अर्थात मतदाता सूची में वैध तरीके से नाम दर्ज होना चाहिए। तीसरा, संबंधित जिला का निवासी होना चाहिए अर्थात निवास प्रमाण पत्र आवश्यक है। बिंदु नंबर चार, अनुसूचित जाति जनजाति समुदाय से होने का साक्ष्य अर्थात जाति प्रमाण पत्र वैध तरीके से निर्गत होना चाहिए। विशेष कोटि के लाभुक होने की स्थिति में। पांचवा बिंदु जो है, पारिवारिक सर्वेक्षण सूची में परिवार को गरीबी रेखा से नीचे जीवन गुजर बसर करने का साक्ष्य होना चाहिए।
नंबर छह, इस बिंदु में किसी भी राष्ट्रीयकृत बैंक में खाता खुला होना चाहिए तथा संचालन हो रहा हो तो पासबुक की प्रथम पेज का छाया प्रति आवश्यक है। सातवां, संबंधित बैंक खाता को आधार से लिंक होना चाहिए। दो पासपोर्ट साइज का फोटो, जिस व्यक्ति को पेंशन लेना है उस व्यक्ति का दो पासपोर्ट साइज फोटो आवेदन पत्र के साथ संलग्न होना चाहिए। अब इन सभी कागजी प्रक्रिया के साथ संबंधित प्रखंड के अंतर्गत संचालित आरटीपीएस काउंटर पर व्यक्ति को स्वयं अथवा अपने प्राधिकृत व्यक्ति के माध्यम से आवेदन पत्र जमा करना होता है एवं उसके बाद पावती प्राप्त करना बहुत ही आवश्यक है। इसी प्रकार इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना प्राप्त करने हेतु बिंदुवार शर्त की चर्चा कर लेते हैं। पहला शर्त, इस योजना के पात्र महिलाएं होती है। दूसरा, योग्य लाभार्थियों की उम्र 40 बरस से अधिक होती है। इसकी वजह राष्ट्रीय स्तर पर महिलाओं की शादी की उम्र तथा समाज में कुपोषण एवं अन्य स्वास्थ्य संबंधी कारण है। विधवा होने का प्रमाण अथवा पति का मृत्यु प्रमाण पत्र। चौथा, भारतीय नागरिक हो अर्थात मतदाता सूची में वैध तरीके से नाम दर्ज होना चाहिए। पांचवा, संबंधित जिला का निवासी होना चाहिए, अर्थात निवास प्रमाण पत्र निर्गत होना आवश्यक है। अनुसूचित जाति जनजाति समुदाय से संबंध रखने का साक्ष्य अर्थात जाति प्रमाण पत्र का निर्गत होना चाहिए विशेष कोटि के लाभुक होने के लिए। सातवें नंबर की शर्त, पारिवारिक सर्वेक्षण सूची में परिवार को गरीबी रेखा से नीचे जीवन गुजर बसर करने का साक्ष्य होना चाहिए। आठवें नंबर में आते हैं तो किसी राष्ट्रीयकृत बैंक में खाता खुला होना चाहिए तथा संचालन हो रहा हो तो पासबुक की प्रथम पन्ने की छाया प्रति आवश्यक है। नौवें नंबर में आता है संबंधित बैंक खाता का निर्गत आधार कार्ड से लिंक होना आवश्यक है। दसवें नंबर में दो पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ आवेदक का आवेदन के साथ जमा करना होता है या आवेदन पत्र पे उसको चिपका सकते हैं। इन सभी कागजातों के साथ संबंधित प्रखंड के आरटीपीएस काउंटर पर स्वयं अथवा प्राधिकृत व्यक्ति के माध्यम से जमा किया जाता है एवं पावती प्राप्त करना होता है। इस प्रकार एक विधवा महिला के द्वारा पेंशन प्राप्त करने हेतु आवेदन जमा कराया जाता है। अब सबसे महत्वपूर्ण भारत सरकार के द्वारा दी जाने वाली इंदिरा गांधी राष्ट्रीय निःशक्तता पेंशन के लिए निर्धारित पात्रता की शर्तों का चर्चा करते हैं। चर्चा शुरू करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर बात करते हैं।
कि निःशक्तता के लिए कौन जिम्मेवार है? सरकार, परिवार, माता-पिता, विज्ञान अथवा समाज या हमारी आसपास की वातावरण। अपने प्रिय दर्शकों तथा श्रोताओं के लिए इस प्रश्न को मैं यहीं पे छोड़ देता हूं। कृपया कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर अवश्य दे, निवेदन है। पुनः मुख्य बिंदु, राष्ट्रीय निःशक्तता पेंशन योजना की शर्तों पर आ जाते हैं। शर्त नंबर एक, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय निःशक्तता पेंशन योजना के लिए 80 प्रतिशत से अधिक निःशक्तता का प्रमाण आवश्यक है। बताते चले कि हमारे भारत देश में कुल 22 प्रकार की निःशक्तता को स्वीकृति मिली है, जिसमें सेरेब्रल पाल्सी, थैलेसीमिया, ऑटिज्म, बहुदिव्यांगता, मानसिक दिव्यांगता, बौनापन, अस्थि दिव्यांगता, अंधापन, बहरापन, चलन दिव्यांगता आदि आदि आदि। तो ज्ञात 22 प्रकार की निःशक्तता में से 80 प्रतिशत से अधिक निःशक्त व्यक्ति इसके लिए योग्य पात्र होते हैं। इसमें महिला तथा पुरुष दोनों ही लाभुक होते हैं। तीसरा, इसमें उम्र की बाध्यता नहीं होती है। जन्म से लेकर वृद्ध तक पेंशन ले सकते हैं, उसके लिए आवेदन कर सकते हैं।
चौथा पॉइंट, वर्तमान में सरकार के द्वारा यूडीआईडी अथवा प्लास्टिक कार्ड, जिसको यूनिक डिसेबिलिटी आइडेंटिटी कार्ड बोलते हैं, की व्यवस्था की गई है। इस कार्ड को बनाने के लिए संबंधित जिला के असैनिक शल्य चिकित्सा पदाधिकारी नोडल पदाधिकारी होते हैं तथा निःशक्तता प्रमाण पत्र के बदले यूडीआईडी कार्ड की मान्यता दी गई है। अर्थात दिव्यांगता से संबंधित किसी भी प्रकार की सरकारी दावों में यूडीआईडी कार्ड को मान्य किया गया है और अब दिव्यांगता के प्रमाण हेतु अन्य किसी तरह का प्रमाण पत्र को मान्य नहीं किया जाता है। पांचवा नंबर, निःशक्त व्यक्ति अथवा अवयस्क होने की स्थिति में परिवार के अभिभावक का नाम मतदाता सूची में वैध तरीके से दर्ज होना चाहिए। अगर निःशक्त जन या व्यक्ति वयस्क है तो उनका स्वयं का नाम मतदाता सूची में होनी चाहिए। छठा नंबर जो बिंदु है वह है कि संबंधित जिला का निवासी होने का प्रमाण अर्थात निवास प्रमाण पत्र निर्गत होना चाहिए। सातवां नंबर पॉइंट, अनुसूचित जाति जनजाति समुदाय के संबंध में साक्ष्य के रूप में जाति प्रमाण पत्र प्रस्तुत किया जाता है अथवा निर्गत होना चाहिए। आठवां नंबर पॉइंट जो है, पारिवारिक सर्वेक्षण सूची में परिवार को गरीबी रेखा से नीचे गुजर बसर करने का साक्ष्य होना चाहिए। नौवां नंबर पॉइंट, किसी भी राष्ट्रीयकृत बैंक में खाता खुला हो तथा संचालन हो रहा हो तो पासबुक की प्रथम पन्ने का छाया प्रति आवश्यक है।
दसवां नंबर पॉइंट जो है, संबंधित बैंक का खाता निर्गत आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। ग्यारह नंबर, वयस्क अगर नहीं है आवेदक अर्थात अवयस्क है, उस स्थिति में लाभुक का चाइल्ड अकाउंट अपने अभिभावक के खाता के साथ खुलवाया जाता है। बारह नंबर पॉइंट, इसमें जो भी आवेदक है उसका दो फोटोग्राफ आवेदन के साथ चिपकाकर या अटैच करके आवेदन को पूर्ण रूप से भरकर संबंधित प्रखंड के आरटीपीएस काउंटर पर स्वयं अथवा अपने प्राधिकृत प्रतिनिधि के द्वारा जमा कर सकते हैं। इस प्रकार भारत सरकार द्वारा संचालित तीन पेंशन योजना को प्राप्त करने की संपूर्ण विधि को मैंने आम जन की भाषा में चित्रित किया है। अब इस वीडियो को देखने सुनने के बाद अनुसूचित जाति, जनजाति तथा सामान्य कोटि के उम्मीदवार अपना पेंशन आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं और बिहार सरकार के द्वारा दी जाने वाली पेंशन योजना को इस वीडियो के अगले भाग में प्रस्तुत करेंगे। एक मुख्य बात जो पेंशन योजना को डिस्कस करते हुए जरूरी महसूस किया है मैंने, वो यह है कि साइबर क्राइम से बच कर रहना है, क्योंकि हमारे डिजिटल डॉक्यूमेंट को हम लोग योजनाओं में प्रयोग करते हैं और शेयर करते हैं। तो निवेदन है सभी हमारे योग्य लाभुकों, लाभार्थियों से जो आवेदन कर रहे हैं तो अपने डॉक्यूमेंट को गलत हाथों में नहीं दे और अपने विश्वासप्रद व्यक्ति के हाथों में दे।
तथा अपनी गोपनीय जानकारी को सोच समझ कर ही किसी को शेयर करें। राम राम, सलाम अलैकुम, वाहे गुरु दी खालसा, जय जयेंद्र, नमो बुद्धाय, जय श्री राम, राधे राधे, हरे कृष्ण हरे रामा, जय भीम, जय हिंद, जय भारत।